Yes, good evening everybody. I am back again with my <clears throat> chapter which was left yesterday, the last lesson. हमारा जो चैप्टर था flamingo बुक का जो हम पढ़ रहे थे, जिसका नाम था the last lesson, हमने उसे कल छोड़ा था और आज हम उसे कंप्लीट करने जा रहे हैं। मैं एक बार फिर से एक क्विक रिवीजन करवा देता हूं आप लोगों का, ताकि वापस से जो स्टोरी है आपके माइंड में रिकवर हो जाए। हम उससे चालू करते हैं। मैंने आपको बताया था इस कहानी का जो राइटर है उसका नाम है अल्फोंसो डॉटेट, उसका नाम था। He is a French novelist. वो कौन थे? एक फ्रेंच नॉवेलिस्ट थे। And the story is about the time between. और मैंने आपको बताया था ये जो चैप्टर है the last lesson, ये किसके ऊपर है? The story the war between France and Russia. किसके बीच में हो रही थी? फ्रांस एंड पर्शिया के बीच में जो लड़ाई हो रही थी उसके टाइम की स्टोरी है। इन this war, और इस वॉर के अंदर मैंने आपको बताया फ्रांस लूजेस विद पर्शिया, और फ्रांस जो था वो हार जाता है वॉर्स के अंदर। An important thing to be remember in this chapter is that, और मैंने एक और चीज बताई थी, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो इस चैप्टर में आपको रिमेंबर रखनी है कि क्या था, ये था कि Persia won the war with France. Persia जो था वॉर जीत जाता है फ्रांस से, और उस टाइम में पर्शिया ने दो मेन डिस्ट्रिक्ट्स जो थे फ्रांस के वो क्या कर लिए थे, कैप्चर कर लिए थे। क्या कर लिए थे? उन्हें कैप्चर कर लिए थे। And now in this story the two main characters, और वो दोनों डिस्ट्रिक्ट्स जो थी कौन कौन सी थी मैंने आपको बताया था, एल्स एंड डॉरन, वो दोनों डिस्ट्रिक्ट्स थी इस, अ, अ, फ्रांस की। Now, now in this story there are two main characters. मैंने आपको कल ये भी बताया था कि इस स्टोरी में दो मेन कैरेक्टर है। एक तो फ्रांस, वो स्टूडेंट जो मैंने अपने आप को एज अ नरेटर बताया था, फ्रांस एक स्टूडेंट है, ठीक है, कैरेक्टर। और दूसरा जो सेकंड जो कैरेक्टर है वो है एम हेमिल। कौन है वो? M Hamel is a French teacher. वो कौन थे बेटा? एक फ्रेंच टीचर थे। और मैंने आपको बताया था इसमें एक और एक कैरेक्टर है जिसको अपन साइड कैरेक्टर भी कह सकते हैं, जिसे हम बोलते हैं हाउजर। हाउजर कौन था? एक विलेजर था, who is a retired mayor. ठीक है, ये चीजें थी मैंने आपको स्टार्टिंग में बताई थी। फिर अब इस चैप्टर को मैंने चालू करा था आप लोगों को पढ़ाना। चैप्टर में क्या था? My name is France, मेरा नाम फ्रांस है, and I am ready to go to school. वो तैयार था स्कूल जाने के लिए, पर वो बहुत ज्यादा लेट हो चुका था। क्यों? वो डर रहा था क्योंकि उसका जो टीचर था मिस्टर एम हेमिल, वो उनसे, uh, scared that my teacher Mister M Hamel would scold me a lot today. मैं बड़ डर, uh, लेट हो चुका था और वो मुझे बहुत डांटेंगे। Basically M Hamel is a French teacher, वो एक फ्रेंच टीचर थे। He will be he will be asking, और वो क्वेश्चंस पूछने वाले थे बहुत ज्यादा ऑन पार्टिसिपल्स। किस पर पूछने वाले थे? पार्टिसिपल्स पर। पार्टिसिपल्स ग्रामर का एक चैप्टर है उसके ऊपर। और जो फ्रेंच था उसे पार्टिसिपल्स का पी भी नहीं आता था, वो बिल्कुल भी नहीं पढ़ा हुआ था, उसे पार्टिसिपल्स का पी भी नहीं पता था।
उस वो चाहता, मैंने आपको उसके बाद बताया था, वो चाहता तो स्कूल क्या कर सकता था बेटा, बंक कर सकता था, इधर उधर जा सकता था, here and there. इसके लिए मैंने आपको एक एग्जांपल भी दिया था एक पिक्चर का, तारे जमीन पर जो वो पिक्चर थी उसके अंदर वो जो लड़का होता है, जो कैरेक्टर होता है, वो भी स्कूल बंक कर जाता है और भाग जाता है। तो उस तरह से उसने बोला फ्रांस ने, मैं भी स्कूल को बंक कर सकता था, इधर उधर घूम सकता था, I could spend my time, और शाम होते ही मैं अपने घर जा सकता था और किसी को कुछ भी पता नहीं चलता। उसने ये बोला था। और वो ये भी बोलता है कि आज का दिन जो था, वो जिस दिन वो स्कूल के लिए लेट हो रहा था, वो दिन भी बड़ा खूबसूरत था, वार्म था, वार्म था, ब्राइट था, बर्ड्स बहुत अच्छे से क्रीपिंग कर रही थी, ब्यूटीफुल वॉइस थी उनकी, वो सारी चीजें थी। और जब वो जा रहा था तो उसने क्या देखा, एक सौ मिल देखी। क्या देखी? सौ मिल। और मैंने आपको मतलब बताया था सौ मिल का, जहां पर लकड़ियों को काटा जाता है। <clears throat> किसको काटा जाता है? लकड़ियों को काटा जाता है, उसे सौ मिल कहते हैं। And from over there a sound of drilling coming, और वहां पर किसकी साउंड आ रही थी? ड्रिलिंग की। और मैंने आपको ड्रिलिंग का मतलब बताया था, ड्रिलिंग का मतलब होता है मार्च पास करना, मींस परेड करना। और परेड कौन से सिपाही कर रहे थे, कौन सी कंट्री के सोल्जर्स कर रहे थे? पर्शिया के कंट्री के सोल्जर्स जो थे वो वहां पर परेड कर रहे थे। और ये सब देखकर मैं बहुत ज्यादा टेम्पटिंग हो गया था। और टेम्पटिंग का मतलब होता है अट्रैक्टिव, मतलब मैं स्कूल तो जाना चाह रहा था, मुझे स्कूल जाना था, मैं लेट हो रहा था, मुझे ये सब चीजें पता थी, पर मैं उस तरफ अट्रैक्ट हो रहा था कि मुझे देखना है वो कैसे परेड करते हैं पर्शियन सोल्जर्स, क्योंकि वो जीत रहे थे। वॉर किसके बीच में चल रही थी? फ्रांस और पर्शिया के बीच में। और हमेशा कौन जीता रहा था? पर्शिया जीत रही थी और फ्रांस हार रही थी। तो वो जो चीजों को कैप्चर कर रही थी, उनकी जो खुशियां थी, किस तरह से वो परेड कर रहे हैं, मुझे वो सब चीजों को देखना था, तो मैं उसकी तरफ अट्रैक्टिव हो रहा था। आगे, but I have to left behind, पर मुझे ये सारी चीजें पीछे छोड़नी थी और मुझे किसकी तरफ बढ़ना था? स्कूल की तरफ बढ़ना था। Now when I was going towards my school there I saw a big town hall. मैंने आपको कल ये भी बताया था टाउन हॉल क्या होता है, एक बड़ी सारी पुरानी गवर्नमेंट बिल्डिंग होती है जो कंटेन लोकल गवर्नमेंट ऑफिसेज वगैरह उसके अंदर होते हैं, लार्ज रूम्स होते हैं for public meeting and concerts उसके लिए, ठीक है। और टाउन हॉल के पास में ही एक बुलेटिन बोर्ड था। क्या था बेटा? एक और, एक और चीज थी बुलेटिन बोर्ड। और बुलेटिन का बोर्ड का मतलब होता है जहां पर नोटिस वगैरह छपे हुए होते हैं, कोई न्यूज वगैरह वो सब लिखी होती है, जो सब कोई भी आ जा सककर उसको पढ़ सकता है, अपनी नॉलेज गेन्स कर सकता है या अटेंटिव हो सकता है कि क्या शहर में चल रहा है, क्या होने वाला है, किस बारे में नोटिस है, वो सारी चीजें हैं। Which was very much crowded. और उस दिन, जिस दिन मैं लेट हो रहा था, जब मैं घर जा रहा था, स्कूल जा रहा था, उस दिन मैंने देखा जो ये बुलेटिन बोर्ड था वो बहुत ज्यादा क्या हो रखा था, क्राउडेड हो रखा था। May let you know for this France and Persia war going from last two years. और ये क्राउडेड होना बड़ा ही कॉमन था इस बुलेटिन बोर्ड का। क्यों? क्योंकि पिछले दो साल से किसके बीच में वॉर चल रही थी? फ्रांस और पर्शिया के बीच में। किसके बीच में चल रही थी? फ्रांस और पर्शिया के बीच में। और इस बुलेटिन बोर्ड पर इन्हीं के बारे में कि क्या हो रहा है, कितना बर्बाद हो रहा है, कहां तोप गिर रही है, कहां सिपाही मर रहे हैं, किधर सोल्जर मर रहे हैं, उसी चीज के ऊपर ही छपा जाता था, लिखा जाता था, तो कुछ कॉमन नहीं था, कुछ स्ट्रेंज नहीं था। Sorry, for example which battles France has lost, मैंने आपको बताया था कि कौन कौन से बैटल फ्रांस हार चुका है। एलेंस एंड लॉरेंस जो थी दोनों कैप्चर कर लिया गया पर्शिया ने, ये दोनों जो डिस्ट्रिक्ट्स थी फ्रांस की थी, और आज इन दोनों डिस्ट्रिक्ट को किसने कैप्चर कर लिया है, पर्शिया ने कैप्चर कर लिया है। ये सारी इस पर थी। I think today something was very bad is being posted. और जब मैं बोलता हूं कि आज इधर बहुत ज्यादा क्राउडेड है इस बुलेटिन बोर्ड के ऊपर, तो मेरे दिमाग में आता है आज कुछ ना कुछ कुछ बड़ा हुआ है फ्रांस के साथ में, समथिंग वेरी बैड, इसलिए यहां पर बहुत ज्यादा भीड़ जमा है, ये मैं सोचता हूं। All this things were running in my mind, ये सारी चीजें मेरे दिमाग में चल रही होती है और मैं आगे बढ़ रहा होता हूं। I would have waited, I would have <clears throat> go and watch it over. मैं चाहता तो वहां रुकता, मैं बुलेटिन बोर्ड के पास में जाता, उसे देखता क्या लिखा है क्या नहीं लिखा है, वो सारी चीजें, पर मेरे पास वक्त नहीं था, मुझे स्कूल पहुंचना था। और जब मैं स्कूल जा रहा था तो बुलेटिन बोर्ड के पास में कौन खड़ा था, एक ब्लैक स्मिथ खड़ा था। ब्लैक स्मिथ क्या होता है, वो एक वो पर्सन होता है जो जॉब है उसका क्या करना, रिपेयर करना थिंग्स मेड ऑफ आयरन, जो लोहार की चीजें होती हैं उन चीजों को रिपेयर करना, वो सारा काम कौन करता है, ब्लैक स्मिथ करता है। और ब्लैक स्मिथ के साथ में उसका टेरेसी था। टेरेसी का मतलब होता है उसका एक हेल्पर, जो ब्लैक स्मिथ की हेल्प करता हेल्प करता है वो उसे कहते हैं। मैंने आपको बताया। उसके बाद जो ब्लैक स्मिथ होता है, जब वो मुझे फटाफट फटाफट स्कूल के लिए जाते हुए देखता है तो वो मुझे बोलता है हे फ्रेंड्स, उसने मुझे बुलाया, why are you in hurry, और मुझे बोलता है कि तुम इतनी जल्दबाजी में क्यों हो, क्या प्रॉब्लम है, come here, come near to me and see what is what is been written on the bulletin board, it is plenty of time for school. और वो बोलता है आओ मेरे पास आओ और इस बुलेटिन बोर्ड को देखो, पढ़ो क्या लिखा है इसके ऊपर, अभी स्कूल जाने में बहुत समय है। और बेसिकली मैंने आपको कल भी बताया था कि ये मुझे चिढ़ा रहा था, वो फ्रेंड्स को छेड़ रहा था, उसे चिढ़ा रहा था, क्योंकि उसे भी पता था ब्लैक स्मिथ को कि फ्रेंड्स जो है लेट हो चुका है स्कूल जाने में और वो मुझे तंग कर रहा है, मुझे छेड़ रहा है, मुझे चिढ़ा रहा है। Now see when I was usually go to school, अब यहां से कहानी में थोड़ा ट्विस्ट आता है। मैंने आपको बताया था फ्रेंड्स जब भी स्कूल जाता था तो स्कूल में शोर शराबा ये सब होता है, पर अब यहां से ध्यान से सुनना फ्रेंड्स क्या कहता है। <clears throat> Now see, when I usually go to the school, there used to be too much noise. जब भी मैं स्कूल जाता था, रोज मैं स्कूल जा रहा था, तो स्कूल के अंदर जब मैं जाता था, घुसता था, तो बहुत सारी आवाजें होती थी, बच्चों का शोर, खेलना, कूदना, बेल की आवाज, चिल्लाने की आवाज, ये नॉर्मल है, अपन स्कूल जाते हैं तो ये सारी चीजें होती है। तो फ्रेंड्स भी यही कह रहा था, ये सारी चीजें हो रही थी। But today it was not at all like this, पर आज ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा था। Normally there was a student, there was a sound of desk. Normally क्या होता था, जब भी स्कूल में जाते थे तो बच्चे धड़ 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 करके डेस्क नहीं बजाते अपन, टेबलों पर मारना, बैग को पटकना, बॉक्स को रखना, वो सारी चीजें होती थी, तो उसकी आवाज आती थी। या फिर sound of the scale which teacher used to hit on the desk डेस्क के ऊपर। जब क्लास में आवाज होती है तो हमारे टीचर्स जो होते हैं, आज भी, अब तो पहले, अब तो, अब तो बंद हो गया, पहले तो बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट है हमारे टाइम के अंदर कि टीचर्स के पास में स्केल होता था, डंडा होता था, वही चीज थी। तो वो क्लास को चुप कराने के लिए जोर जोर से बेंच पर मार रहे हैं तो उसकी आवाज हो रहा है, बच्चे अपना लेसन पढ़ रहे हैं, रिपीटेशन ऑफ लेसन, उसकी आवाज हो रही है in the class, but it was not at all like this. पर आज पता ही नहीं क्या हो गया, ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा था। आगे, <clears throat> When I reached to the school, अब जब मैं स्कूल पहुंचा, ठीक है, I thought क्या आज संडे तो नहीं है, मेरे दिमाग में आया कि भाई आज संडे तो नहीं है, because there was too much of silent in the school, क्योंकि स्कूल में बहुत साइलेंस था, कोई शोर शराबा कुछ भी नहीं था। Because there was too much of silent in the school, then I hurried toward my class, और ऐसा हुआ तो मैं अपनी क्लास की तरफ भागते हुए गया। Then I thought, sorry, then I, uh, then through the window I saw my classmates already, और उसके बाद मेरी क्लास के बाहर जो खिड़की थी, मैं उस खिड़की से ऐसे झांक कर देखता हूं, और मैं क्या देखता हूं कि मेरे जो क्लासमेट्स थे वो ऑलरेडी क्लास के अंदर बैठे हुए थे, बैठे हुए थे प्लेसेस के ऊपर, और mister M Hamel was walking up and down with his terrible iron ruler under his arm. और मेरे जो टीचर थे मिस्टर एम हेमल, उन्होंने अपने अंडर आर्म के अंदर पहले से ही आयरन स्केल को दबा रखा था और वो क्लास में इधर से उधर चल रहे थे लुकिंग। और ये जब मैं चीजें देखता हूं तो मैं बहुत ज्यादा क्या हो जाता हूं, स्केर्ड हो जाता हूं। And quietly I move inside my class, और मैं चुपचाप धीरे से अपनी क्लास के लिए बढ़ता हूं। But surprisingly M M L say very kindly, go to your place quickly little friends. पर सरप्राइजिंगली मैं भी सरप्राइज हो जाता हूं कि मिस्टर एम हेमल जब मुझे देखते हैं कि मैं चुपचाप क्लास के अंदर आ रहा हूं तो मुझे बोलते हैं बड़े प्यार से, बड़े तहजीब से कि फ्रेंड्स जाकर लिटिल फ्रेंड्स अपनी जगह पर बैठो। Then ma'am Hamel said, उनके बाद वो मुझे बोलते हैं we were about to begin the class without you, then I notice, और उन्होंने बोला अगर तुम दो एक मिनट और लेट होते तो हम तुम्हारे बगैर ही क्लास चालू करने वाले थे। ठीक है, एम एम एल इज, और मैं ये नोटिस करता हूं mister M M L is wearing a beautiful dress. ठीक है, मैंने यहां तक आपको एक रिवीजन करा दिया है फास्ट से, ताकि आपको वापस चैप्टर के अंदर सब कुछ याद आता है कि हम क्या कर रहे थे। और मैंने इधर ही छोड़ा था कि क्यों उन्होंने इतनी ब्यूटीफुल ड्रेस पहन रखी थी, क्या हुआ था ऐसा फ्रांस के अंदर, क्या होने वाला था एलिस के अंदर, क्या था वो चीज। Now he is wearing a green coat. वो कैसा कोट पहन रखा था उन्होंने? ग्रीन कोट पहन रखा था, अ फ्रिल्ड शर्ट पहन रखी थी and a little black silk cap पहन रखी थी। उन्होंने ब्यूटीफुल ड्रेस में क्या पहना था? A green coat, a frilled shirt and a little black silk cap. And he was and by looking all these things it look like an embroidered, और ये ऐसा लग रहा था एक एम्ब्रॉयडरी करा हुआ है, कुछ हाथ से कलाकारी। But our teachers On normal days पर हमारे जो टीचर्स हैं जब नॉर्मल दिन होता है रेगुलर डेज पर does not wear such kind of dresses, वो सच काइंड ऑफ ड्रेसेस नहीं पहनते। अब तो आपको भी पता होगा कि स्कूल के अंदर यूनिफॉर्म सिस्टम हो गई है, टीचर्स को मंडे टू फ्राइडे या मंडे ट्यूसडे और वेनसडे को छूट मिल जाती है कि वो कलरफुल कपड़े पहन सकते हैं, और सैटरडे को मिल जाती है वीक में एक बार सैटरडे को, अदरवाइज कोई भी नहीं, सिर्फ रेगुलर यूनिफॉर्म जो होती है वही पहननी पड़ती है या जो नॉर्मल शर्ट्स हैं वही पहननी पड़ती है। पर आज ऐसा कुछ था ही नहीं। On normal days does not wear such kind of dresses, but only when there is a special occasion. कब पहनी जाती थी? जब स्कूल के अंदर कोई स्पेशल ओकेशन होगा तब, जैसे कि इंस्पेक्शन डे हुआ, स्कूल के अंदर इंस्पेक्शन करने बाहर से कोई टीचर्स वगैरह आए हुए हों उस टाइम में पहनते थे, या फिर स्कूल के अंदर कोई प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी डे होगा, ऐसा कुछ। But today all this things are going on school seem to be very strange today. पर आज जो भी स्कूल के अंदर हो रहा है बड़ा ही स्ट्रेंज हो रहा है। एक क्विक रिविजन, क्या हो रहा था कि वो स्कूल के अंदर आया भागते हुए, लेट हो रहा था, और फ्रेंड्स ने क्या देखा, स्कूल के अंदर सन्नाटा पड़ा हुआ है, बिल्कुल पिन ड्रॉप साइलेंस है, और उसे कौन सा दिन लगता है कि आज कहीं संडे तो नहीं है। फिर वो फुर्ती करता है और कहां जाता है, अपनी क्लास में बाहर से विंडो से झांक कर देखता है कि सारे जो स्टूडेंट है, मेरे जो क्लासमेट्स हैं वो ऑलरेडी क्लास के अंदर बैठे हुए हैं, और मिस्टर एम हेमल जो है हमारे टीचर है, उन्होंने बगल में रूलर रख रखा है और क्लास के अंदर अप एंड डाउन कर रहे हैं, ठीक है। और उसके बाद में वो जब क्लास में चुपके से घुस रहा होता है क्लास के अंदर, तो वो क्या देखता है कि मिस्टर एम हेमल जो है मुझे प्यार से बड़े तहजीब से बोलते हैं, come and sit down little friends. तो आज जो भी हो रहा था बहुत ही ज्यादा स्ट्रेंज हो रहा था, कुछ समझ में नहीं आ रहा था। एक और स्ट्रेंज थिंग थी, there was usually the last benches of our class remains empty. वो स्ट्रेंज ये थी कि हमारी क्लास की जो आखिरी बेंचें होती थी, आखिरी में जो बेंचें रखी जाती थी वो मोस्टली क्या होती थी, खाली हुआ करती थी हमेशा से। But today there were senior villagers, वहां पर कोई बैठा हुआ था, विलेजर्स वगैरह बैठे हुए थे, आज वो खाली नहीं थी। Were sitting like an old houser, वो सब वहां पर बैठे हुए थे एक हाउसर की तरह। उनके साथ में एक रिटायर मेयर बैठा हुआ था, wearing a three corner hat, एक कॉबॉय हैट पहनकर वो रिटायर मेयर बैठा हुआ था। एक पोस्ट मास्टर भी था जो उधर बैठा हुआ था, और several other beside all these houser had brought, ठीक है, ये सब वहां पर बैठे हुए थे, जबकि उधर कोई भी नहीं बैठता। हमारी लास्ट की जो बेंचें होती थी वो हमेशा खाली हुआ करती थी, वो चीज थी। बट उनके साथ साथ वो अपने साथ क्या लेकर आए, brought an old premier book, वो अपने साथ में पुरानी किताबें लेकर आए जो वो पढ़ते थे, which was very old and थम्ड का मतलब फट जाना, मतलब जो एज होता है, पुरानी किताबें आपने देखा है किनोर से फट जाती है या फिर गल जाती है, पेजेस गल जाते हैं, तो उन किताबें भी उसी प्रकार से थी, थम्ड थी मतलब फट जाना, एजेस से वो फटी हुई थी जो वो किताबें लेकर आए थे, ठीक है। All the houser, all the houser open the book, ठीक है, वो जितने भी हाउसर थे जो पीछे बैठे हुए थे हमारी क्लास के अंदर, उन्होंने अपनी किताबों को खोला, उन्होंने अपनी किताबों को खोला by keeping the book on their knee. फिर उन्होंने, अपन कैसे बैठते हैं, यूं करके बैठते हैं, तो उन्होंने वो किताबें खोलकर अपने घुटनों के ऊपर, थाइज और घुटनों के इधर अपनी किताबें रख ली। And kept their spectacles on the book, और उसके बाद उन्होंने अपने स्पेक्टिकल्स उतारे, जो चश्मे, जो नंबर के चश्मे होते हैं उन्हें अपन स्पेक्टिकल्स कहते हैं, गॉगल्स नहीं कहते, गॉगल्स जो कलरफुल सनशेड में पहनते हैं उन्हें कहा जाता है, स्पेक्टिकल्स वो होते हैं जो क-, अपने नंबर के चश्मे होते हैं। तो उन्होंने अपने न-, अ, स्पेक्टिकल्स उतारे और उस किताब के ऊपर रख दिए। Then Hamel से in a very strange tone, ये स्टोन नहीं है टोन है, ये स्टोन नहीं है टोन है। Then Mister M Hamel से in a very strange tone that all of you should listen to me properly. आज ऐसा क्या हो गया यार जो मिस्टर एम हेमल इतना बोल रहे हैं कि तुम्हें मेरे को ध्यान से सुनना पड़ेगा एंड ऑल that, ऐसा होने क्या वाला है? आज बहुत ज्यादा सरप्राइजिंग था सब कुछ। क्या होता है टुडे, उसके बाद ये चीज बोली जाती है मिस्टर एम हेमल के through, today is the last lesson of the French. क्या बोलते हैं वो एम हेमल कि आज फ्रेंच लैंग्वेज का आखिरी लेसन है, एक आखिरी लेक्चर है, एक आखिरी क्लास है। And after this no one will be teaching you the French, और आज के बाद आपको फ्रेंच कोई नहीं पढ़ाएगा। उन्होंने ये बोला कि आज के बाद आपको फ्रेंच कोई नहीं पढ़ाएगा। क्यों? क्योंकि there is an order passed by Berlin, एक ऑर्डर पास हुआ है बर्लिन से to teach only German in the schools. क्या ऑर्डर पास हुआ है कि स्कूल के अंदर सिर्फ जर्मन ही पढ़ाई जाएगी। और जर्मन क्यों पढ़ाई जाएगी मैंने आपको बताया, एलिस और लॉरेंस दोनों जो डिस्ट्रिक्ट थी मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था, ये दोनों कौन सी कंट्री ने कैप्चर कर ली थी, पर्शिया ने कैप्चर कर रही थी। और उधर जो जर्मन लोग थे उन्होंने ये बोला कि आज के बाद एलिस के अंदर, बर्लिन के अंदर, वहां पर यही पढ़ाया जाएगा, एक ही लैंग्वेज पढ़ाई जाएगी, वो है German language in the school of Alsace and Lorraine, क्योंकि ये डिस्ट्रिक्ट्स जो थी अब पर्शिया के कंट्रोल में थी। Then so I want you to <clears throat> उनके बाद वो एम एम एल बोलते हैं, so I want you all to be very attentive and listen to this last lesson of French very carefully. और उसके बाद वो बोलते हैं इसलिए मैं चाहता हूं आप सबसे कि बड़े ध्यान से इस last lesson ऑफ फ्रेंच को बहुत ढंग से पढ़ना, वो चीज है। Now I got to know why there was so much of rush in the town hall bulletin board. अब मुझे पता चला कि टाउन हॉल के बुलेटिन बोर्ड पर इतना रश क्यों था, क्यों भीड़ जमा थी? क्योंकि उधर ये नोटिस आ चुका था कि अब एलिस और ऑरेन के अंदर सिर्फ और सिर्फ जर्मन भाषा ही बोली जाएगी और सिखाई जाएगी, उधर फ्रेंच भाषा नहीं बोली जाएगी, क्योंकि फ्रांस के ये दोनों डिस्ट्रिक्ट किसने कैप्चर कर लिए थे वॉर के अंदर? पर्शिया ने कैप्चर कर लिए थे। It is true that now I have to leave studying the French. वो बोलते हैं ये बात बिल्कुल सही है कि अब मुझे फ्रेंच पढ़ाना बंद करना पड़ेगा। I have to leave studying teaching French. I have wasted my time and not studied the French properly. मैंने अपना टाइम बर्बाद कर दिया है। फ्रेंच कहता है कि मैंने अपना टाइम बर्बाद कर दिया है, मैंने फ्रेंच को ढंग से पढ़ा ही नहीं। ठीक है, I have wasted my time for seeking birds egg. अब जो सीकिंग बर्ड्स एग का मतलब होता है हंटिंग बर्ड्स एग। मैंने पूरे टाइम चिड़ियाओं के अंडे को मारने में, इधर उधर ध्यान देने में ही लगाया और मैंने फ्रेंच अपनी लैंग्वेज पर ध्यान नहीं दिया है। पूरे टाइम मैंने इस तरह से अपना वक्त बर्बाद करा। I have wasted my time while playing near Saar river. मैं नदी के किनारे चले जाता था जब भी फ्रेंच की क्लास होती थी, वो मैं उसको बंक करके और किधर चला जाता था, सार नदी के किनारे चले जाता था और वहां पर अपना टाइम वेस्ट करता था। Sometime before French books were used to be very heavy and burden to me. और ये जो फ्रेंच लैंग्वेज की जो बुक्स थी मुझे बहुत ज्यादा बोझ लगती थी, मेरे बैग के अंदर मुझे बहुत ज्यादा बर्डन देती थी, मुझे बहुत ज्यादा बोझ लगा करती थी। <clears throat> Okay, now but today now these books like my best friend, पर आज मुझे ये किताबें मेरी बेस्ट फ्रेंड लग रही है। To whom I don't want to leave it now, जिसे अब मैं छोड़ना नहीं चाहता हूं। I got to understand why M Hamel is not getting angry. और अब मुझे ये भी पता चल गया है क्यों एम हैमिल मुझ पर नाराज नहीं हो रहे हैं मेरे लेट आने की पर भी। Because this is the last day of M Hamel in the school, क्योंकि ये आज आखिरी दिन है मिस्टर एम हैमिल का इस स्कूल के अंदर। And none of the teacher on his last day in school would like to get angry. और कोई भी टीचर गुस्सा नहीं करना चाहेगा अपने आखिरी दिन स्कूल के अंदर, कोई भी टीचर नहीं।
Now, I also got to understand that why M. Hamel is wearing such a beautiful dress. और मुझे अब ये भी पता चल चुका है कि क्यों मिस्टर एम हैमिल इतनी खूबसूरत ड्रेस पहनकर आज स्कूल में आए हैं। I am feeling very bad by thinking that now I would never ever be taught by M Hamel. और आज मुझे बहुत ही ज्यादा बुरा लग रहा है क्योंकि मुझे मेरे टीचर मिस्टर एम हैमिल आज के बाद नहीं पढ़ाएंगे। M Hamel neither able be to learn, और ना मुझे पढ़ा पाएंगे और ना मैं सब सीख पाऊंगा। I got to know why the villagers are sitting on the last bench. और अब मुझे पता चला क्यों विलेजर्स लास्ट बेंच पर बैठे हुए हैं। To say goodbye to Mister M Hamel. वो किसको गुड बाय कहने आए थे? मिस्टर एम हैमिल को, क्योंकि वो आज उनका आखिरी दिन था स्कूल के अंदर। Now for the last time the villagers have come to school to goodbye Mister M Hamel who had been teaching in the school, जो इस स्कूल के अंदर कब से पढ़ा रहे हैं? पास्ट 40 ईयर से पढ़ा रहे हैं। मिस्टर एम हैमिल इस स्कूल में कितने चार से पढ़ा रहे थे बेटा? 40 साल से वो यहां पर पढ़ा रहे थे। Now while I was thinking of all this, अब मैं ये सब चीजें मेरे माइंड में चल रही थी, मैं क्लास के अंदर बैठा हुआ था, मैं सारी चीजें सोच रहा था, ये मेरे माइंड में चल रही थी। I heard my name friends, और उतने में ही मुझे मेरा नाम सुनाई दिया फ्रेंड्स, ठीक है। Now it is your turn to tell me the rules of participles. और मुझसे मिस्टर हैमिल पूछते हैं फ्रेंड्स अब ये तुम्हारी बारी है और तुम मुझे बताओ पार्टिसिपल्स क्या होते हैं। I stood up and tried to tell the correct answer. मैं खड़ा हुआ, मैंने हिम्मत करी और मैं करेक्ट आंसर बोलना चाह रहा था, मैंने हिम्मत करी थी। But as I started speaking I got hesitated. पर जैसे ही मैंने बोलना चालू करा मैं हेजिटेट हो गया, मतलब मैं अटक गया, आ ई आ ऐसे कर कर मैं अटकने लग गया, मुझे ढंग से आंसर नहीं आ रहा था, मैं घबराने लग गया। Because I have not studied participles. क्यों? क्योंकि मैंने इस पार्टिसिपल्स को पढ़ा ही नहीं था। Very well. And if M Hamel would have seen me like this, और अगर एम हैमिल मुझे ऐसा देख लेते कि मैंने पढ़ा नहीं है like this, he would have shouted on me very badly. वो मुझ पर बहुत बुरी तरह से चिल्लाते। <clears throat> But today he did not shouted on me. पर आज उन्होंने नहीं चिल्लाया। क्या रीजन था, क्यों नहीं चिल्लाया? Because this was the last day of Mister M Hamel. But he says that friends today I will not shout on you. पर वो बोलते हैं फ्रेंड्स आज मैं तुम पर नहीं चिल्लाऊंगा। But you should feel bad. पर तुम्हें बुरा लगना चाहिए। क्यों? Every day you used to say that I will learn these participles, क्योंकि तुम रोज कहते थे कि मैं इन पार्टिसिपल्स को लर्न कर लूंगा। But today look what happened. पर आज देखो क्या हुआ है। You don't know You don't know how to speak French language. तुम्हें शर्म आनी चाहिए, तुम्हें इस फ्रेंच लैंग्वेज बोलना नहीं आता, क्योंकि तुम, जबकि तुम एक फ्रांस के ही सिटीजन हो, एक फ्रांस कंट्री के सिटीजन हो। How to write the French language, तुम्हें फ्रेंच लैंग्वेज लिखनी भी नहीं आती है। And it is one of the biggest problem of the Else district, और ये पूरे एल्स डिस्ट्रिक्ट की प्रॉब्लम है, सिर्फ तुम्हारी ही नहीं पूरे डिस्ट्रिक्ट की ये प्रॉब्लम है। आगे, but by the way from tomorrow onwards, पर तुम चिंता मत करो फ्रेंड्स, पर तुम चिंता मत करो, कल से from tomorrow you will not be studying the French language, कल से तुम्हें कोई भी फ्रेंच लैंग्वेज पढ़ने के लिए नहीं बोलेगा, because from tomorrow in this district French will not be taught, क्योंकि कल से इस डिस्ट्रिक्ट के अंदर, कौन सी डिस्ट्रिक्ट के अंदर, जो एल्स डिस्ट्रिक्ट है, इसके अंदर आप लोगों को फ्रेंच नहीं पढ़ाई जाएगी। Now from tomorrow onwards the people who would come to rule you, अब जो लोग तुम्हें रूल करने आएंगे वो तुम सबका मजाक उड़ाएंगे कि तुम फ्रांस की एक डिस्ट्रिक्ट के होकर भी कि तुम्हें फ्रेंच नहीं आती है, फ्रेंच मैन होकर भी, यहाँ के देश के सिटीजन होकर भी तुम्हें अपनी खुद की लोकल भाषा नहीं आती है, तो जर्मन लोग जब तुम पर रूल करने आएंगे, यहाँ पर पर्शियन लोग, वो तुम्हारा सबको मिलकर मजाक उड़ाएंगे। But still you will all don't know your own language, but friends it is not your mistake, मतलब सर बोलते हैं पर फ्रेंड्स इसमें तुम्हारी गलती नहीं है, it is mine and your parents mistake. वो बोलते हैं कि ये गलती मेरी और तुम्हारे माँ बाप की है। क्यों? क्योंकि तुम्हारे, because your parents did not focused on you, क्योंकि तुम्हारे पेरेंट्स ने तुम पर ध्यान ही नहीं दिया, उन्होंने तुम पर फोकस ही नहीं करा था that what you are studying, कि तुम क्या पढ़ रहे हो, कब पढ़ रहे हो, कितना पढ़ रहे हो, क्या तुम्हारे परसेंटेज है, उन्होंने कभी भी तुम्हारी पढ़ाई पर ध्यान नहीं दिया। तो इसमें तुम्हारे माँ बाप की भी मिस्टेक है। उन्होंने एक ही चीज चाहिए तुमसे, that you should do the farming, कि तुम अपने खेत पर काम करो या फिर मिल पर काम करो और पैसे कमाओ, इससे ज्यादा उन्हें कुछ भी नहीं चाहिए था। क्या पढ़ रहा है, कैसे पढ़ रहा है, कितना पढ़ रहा है, उन्हें कोई मतलब नहीं था। And do the work for their earn money, और उनके लिए काम करो, पैसा कमाओ। And there is a mistake too, और इसमें मेरी भी मिस्टेक है। जो टीचर थे मिस्टर एम एम एल, वो बोलते हैं मेरी भी मिस्टेक है, because some time I use to send you in the garden. क्या मिस्टेक थी कि कभी कभार मैं तुम लोगों को कहा, तुम्हें कहां भेज देता था, गार्डन में भेज देता था, टू वाटर द प्लांट्स. किसको, किसको पानी देने के लिए, प्लांट्स को पानी देने के लिए। If I would have wanted I would have stopped you, अगर मैं चाहता तो मैं तुम लोगों को रोक सकता था, मैं टीचर था तुम्हारा, पर मैंने तुम्हें रोका नहीं और मैं तुम्हें जाने देता था, जाओ गार्डन में पेड़ों पौधों को पानी दो। And could say that you should focus on your French language, और बोल सकता था नहीं तुम इधर पढ़ने आए हो तो तुम अपनी फ्रेंच लैंग्वेज पर फोकस करो, पर ये मिस्टेक्स मेरी भी है और तुम्हारे माँ बाप की भी है। And read the lesson properly, और उन लेसन को ढंग से पढ़ो। When sometime my mood used to be do the fishing, जब मेरा मूड होता था मछलियों पकड़ने का, I used to give you leave on that day, और उस दिन मैं तुम लोगों को छुट्टी दे देता था, तो ये मेरी ही गलतियां हैं। मिस्टर एम एम एल उनके टीचर बोलते हैं ये गलतियां मेरी ही है कि मैं तुम्हें छुट्टी दे देता था जब मुझे मछली पकड़ने का मेरा मूड हुआ करता था। And because of all these reasons I should also get blamed, और इसी ऑल सब ये सारे रीजंस की वजह से मुझे भी ब्लेम मिलना चाहिए। And French language is the most beautiful language, mister M Hamel कहते हैं जो ये फ्रेंच भाषा है ये बहुत ही ब्यूटीफुल भाषा है इस पूरी दुनिया की। We should save this language, और हमें इस भाषा को बचाना चाहिए। हमारे हमारी भाषा, मातृभाषा, हमारी जो लैंग्वेज है उसको बोलने से मना करा जा रहा है और बोला जा रहा है जर्मन भाषा बोलनी है। आगे we can not let this language so easily, हम हमारी जो फ्रेंच लैंग्वेज है हम इसे इतनी आसानी से नहीं छोड़ सकते हैं। And whenever people are capture at a particular place, और जब भी किसी इंसानों को कैदी बनाया जाता है, स्लेव बनाया जाता है, अब आप जानते हो कि स्लेव्स क्या होता है, जिन्हें जबरदस्ती पकड़कर काम कराया जाता है, मार के डांट के कैसे भी वो स्लेव्स होते हैं, या जिन लोगों को कैप्चर करा जाता है, कैदी बनाया जाता है place, then their language work as a weapon. वहां पर उन इंसानों की क्या वेपन होता है, उनके लिए वेपन क्या होता है, उनका लैंग्वेज, उनकी भाषा, क्योंकि उससे पता चलता है वो कहाँ के हैं, और वो उसी भाषा में बात करें जिनको नहीं समझ में आती तो वो बिल्कुल नहीं समझ पाएंगे। आज हमारे देश में देख लो 22 तरीके की लैंग्वेज है, हिंदी जो है एक मातृभाषा है, पर अगर आप बंगाल चले जाओ तो उधर बंगाली जो है कॉमन लैंग्वेज है, केरला चले जाओ तो मलयालम उधर कॉमन लैंग्वेज है, तमिल चले जाओ तो उधर तेलुगु जो कॉमन लैंग्वेज है। आज उस स्टेट की जो कॉमन लैंग्वेज है हमें नहीं समझ में आ सकती है। हिंदी जरूर बोलेंगे पर हिंदी भी इतनी प्रॉपर नहीं बोलते, english बोल लेते हैं, पर यही उनका एक बड़ा वेपन है। आज अगर वो स्लेव बन जाते हैं या उन्हें कोई कैप्चर कर लेता है तो वो अपनी भाषा के अंदर बोलकर अपने लोगों के साथ कन्वर्सेशन कर कर बचने का कैसे भी रास्ता निकाल सकते हैं। इसलिए हमें हमारी लैंग्वेज को एज अ वेपन यूज करना आना चाहिए। मिस्टर एम हेमेल हमें ये बोलते हैं that is why we should also have we should also have a command on our language. इसलिए वो बोलते हैं कि हमें हमारी लैंग्वेज पर कमांड होना चाहिए। Then only we can fight back, तभी हम फाइट कर सकते हैं। बिल्कुल करेक्ट है, मैंने अभी जस्ट आपको एग्जांपल दिया, अगर हम अगर इंडियन होकर भी हिंदी और english तो सभी को आती है, या अपन अगर तेलुगु लैंग्वेज में, बंगाली लैंग्वेज में, मलयालम लैंग्वेज में, कन्नड़ लैंग्वेज में बात करें, बाहर अगर कोई हमें स्लेव बना लेता है तो हम बचने के रास्ते हमारे हो सकते हैं, क्योंकि हम हमारी भाषा में बात कर रहे हैं, उन्हें नहीं आती है ये चीज, तो लैंग्वेज हमारा एक बहुत बड़ा वेपन हो गया और हम निकल सकते हैं। हमने जो भी रास्ता बनाया होगा उन्हें पता ही नहीं चलेगा, वो सारी चीजें। इसलिए वो ये कह रहे हैं कि हमें फाइट बैक करने का एक बहुत बड़ा ताकत मिल जाता है।
When with the people and can get free, because the countries which are now the slave, if not, uh, gain started speaking their own language, then those countries would never ever be free from them. अगर वो अपनी भाषा भाषा नहीं बोल सकते, मातृभाषा नहीं आएगी उन्हें, तो वो हमेशा स्लेव बनकर ही रहेंगे या कैदी बनकर ही रह जाएंगे, कभी भी फ्री नहीं हो सकते, उन्हें गुलामी ही करनी पड़ेगी, क्योंकि उनके पास खुद का वेपन नहीं है, और वो वेपन क्या है? मातृभाषा, अपनी खुद की लैंग्वेज। यही मिस्टर एम हेमेल समझाना चाह रहे थे। Next, otherwise they would lose their imagination. बिल्कुल वो अपनी इमेजिनेशन खो चुके हैं। आज हम इंडियंस हैं, हमारी मातृभाषा हिंदी है, अगर हम बाहर जाकर हिंदी में बात नहीं कर पाते, अगर हमारे ब्रिटिशर्स वापस कैदी बना लेते हैं, या पहले अगर हम हमारे को महात्मा गांधी वगैरह ने, जो भगत सिंह वगैरह ने, क्यों? क्योंकि ब्रिटिशर्स को english हिंदी इतनी आती नहीं थी, तो हम हमारी मातृभाषा में जो भी प्लानिंग स्लॉटिंग करते थे उन्हें नहीं पता चलता था। आज उसी की वजह से हाँ जब हम आजाद है, 1947 में हमें आजादी मिली है, हम ये सब नहीं प्राप्त कर पाते। तो वही चीज कौन सिखा रहा है? मिस्टर एम हेमेल समझा रहे हैं। अगर हमें पर्शिया से आजादी चाहिए तो हमें हमारी मातृभाषा पर कंट्रोल आना चाहिए। अगर हम हमारी मातृभाषा पर कंट्रोल नहीं करेंगे तो हम कुछ भी नहीं कर पाएंगे। ऐसे ही पर्शिया के लोग फ्रांस पर कैप्चर करते जाएंगे, अपनी टेरिटरी बढ़ाते जाएंगे और हम गुलाम बनते जाएंगे। और अब देख लो, वो आए और उन्होंने यही बोला, एलिस और लॉरेंस डिस्ट्रिक्ट के अंदर जर्मन भाषा ही बोली जाएगी, जबकि वहां पर फ्रेंच के लोग, फ्रांस कंट्री के लोग रह रहे हैं, पर वो अपनी मातृभाषा में बात नहीं कर सकते हैं। उसके बाद में <clears throat> we, we should have command on our language, हमें हमारी लैंग्वेज पर कमांड होना चाहिए, that one day वो we could get freedom, और इसके थ्रू हमें कभी ना कभी तो आजादी मिलेगी। Then M Hamel take a grammar book, उसके बाद एम हेमेल एक ग्रामर बुक लेते हैं, open a lesson and started teaching everyone in the class. वो चैप्टर खोलते हैं और सबको पढ़ाना चालू कर देते हैं। This was the first time that whatsoever M. Hamel was teaching me, I was understanding it very easily. ये पहली बार ऐसा हुआ कि जो भी एम हेमेल मुझे पढ़ा रहे हैं मैं उसे बड़ी आसानी से समझ पा रहा हूं, मुझे कोई मुश्किलात नहीं हो रही है। In fact M Hamel was teaching the chapter with a great interest. जो एम हेमेल थे वो भी बड़े इंटरेस्ट से इस चैप्टर को पढ़ा रहे थे, with the detail to us, और वो बड़ी डिटेल में पढ़ाते, सब एक चीज बहुत तरीके से हमें समझा रहे थे, because it was the last lesson of Mister M Hamel. क्यों? क्योंकि ये एम हेमेल का आखिरी लेसन था, उसके बाद वो बिल्कुल भी पढ़ाएंगे नहीं। And he wanted that each of his student should understand the chapter very well, और वो चाहते थे कि हम सब इस चैप्टर को बहुत अच्छे से समझ सके, इसलिए वो इसको बहुत अच्छे से समझा रहे थे।
Then after finishing the grammar session, जब उन्होंने ग्रामर सेशन खत्म करा, he tried to complete the writing part also. उन्होंने कौन सा पार्ट कंप्लीट राइटिंग पार्ट उन्होंने वो भी try to complete that also. M Hamel had brought bought copies of the students. वो क्या लेकर आए थे बेटा? कॉपीज लेकर आए थे स्टूडेंट्स की, टू डिस्ट्रीब्यूट देम, क्या कि वो उनको क्या कर सके, डिस्ट्रीब्यूट, क्योंकि वो तो आज उनकी लास्ट क्लास थी, वो अपने पास रखकर क्या कर लेंगे, तो वो डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए लाए थे। And on the top of the copies, अब ढंग से सुनना, और उस कॉपीज के ऊपर, on the top of the copy, उनके ऊपर लिखा हुआ था, इट वाज रिटन, क्या लिखा था? फ्रांस एलिस, फ्रांस एलिस। इसका मतलब होता है the Alsace district would ever be of France. ये हमेशा हमेशा के लिए फ्रांस की ही रहेगी, इस पर पर्शिया का राज नहीं हो सकता। अगर हम हमारी मातृभाषा नहीं छोड़ेंगे, यही बोलेंगे, जर्मन नहीं बोलेंगे, तो हम एक दिन कामयाब होकर रहेंगे। पर अगर हम इस अपनी लैंग्वेज को ही छोड़ देंगे और जर्मन को अपना लेंगे तो हम कभी भी कामयाब नहीं हो सकते। वो इनका कहने का मतलब था। After distributing all the copies which were kept on each student bench, और वो कॉपीज हर एक स्टूडेंट की बेंच पर तरीके से रखी हुई गई थी। It was not looking like a copy, वो एक कॉपी की तरह नहीं लग रहा था, but it was looking like a flag, वो एक झंडे की तरह, एक फ्लैग की तरह लग रहा था। After this the whole class got quiet, और उसके बाद जो पूरी क्लास थी वो चुप हो गई। And everybody started doing their copies, their work in the copies, और सब चुपचाप अपनी कॉपीज के अंदर काम करने लग गए silently. Moment pin looking like, uh, like a copy, but it was looking like a flag. And after the class got quiet, everybody started writing in their copies on this moment, और सब अपनी कॉपीज में लिखने लग जाते हैं। Then <clears throat> it was pin drop silent in the class, बिल्कुल शांत हो चुकी थी क्लास के अंदर, पिन ड्रॉप साइलेंस था। Then a beetle, एक कीड़ा जो होता है beetle, came into the class. उसके बाद वो बीटल जो था वो क्लास में आता है, but none of the student reacted on the sound of the beetle, पर हम में से किसी ने भी उस बीटल के साउंड पर रिएक्ट नहीं करा। Even there were pigeons sitting on the roof of the class, ऊपर कबूतर भी बैठे हुए थे छत के ऊपर, रूफ के ऊपर कबूतर भी बैठे हुए थे स्कूल के क्लास के ऊपर। They were also not making any kind of noise. आज वो कबूतर भी अपना टरटराना भी बंद कर चुके थे, वो भी टरटरा नहीं रहे थे। Then I thought that German would be saying, और उसके बाद मैं सोचता हूं कि जो जर्मन हमारे जो पर्शियंस जो हैं जिन्होंने कैप्चर कर लिया है इसको, वो जर्मन्स क्या बोलेंगे to the pigeons to change their language from French to German, कि तुम भी अपनी लैंग्वेज फ्रांस से कौन सी बोलोगे, फ्रेंच लैंग्वेज की बगैर जर्मन लैंग्वेज बोलोगे, मुझे ऐसा लगता है। Then I saw M Hamel was sitting motionless on his chair gazing whole class. और उसके बाद मैं देखता हूँ मिस्टर एम हैमिल जो है अपनी क्लास के अंदर चेयर के ऊपर चुपचाप बैठे हुए और सबको देख रहे हैं। From the last forty years he was teaching here, वो पिछले 40 साल से यहाँ पढ़ा रहे थे। But today it is the last day for him in the school. पर आज इनका आखिरी दिन है इस स्कूल के अंदर। ये 40 साल यहाँ काम कर चुके हैं, सब कुछ इन्होंने अच्छी चीजें सिखाई है, पर आज इस टीचर का आखिरी दिन है। अब आगे क्या होता है, कैसे होता है, वो चीज हम पढ़ने जाएंगे कि आज आखिरी दिन था, अब इसके बाद मिस्टर एम हैमिल क्या करते हैं, कैसे वो चले जाते हैं, किस तरह से वो गुड बाय कहते हैं, स्टूडेंट्स उनके साथ में कैसा बिहेव करते हैं, वो जो आउटसाइडर्स थे, जो मेयर थे, जो पोस्टमैन थे, जो विलेजर्स थे, वो उनसे कैसे मिलते हैं, किस तरह से उन्हें क्या बोलते हैं और आखिरी शब्द क्या होते हैं मिस्टर एम हैमिल को, ये हमारी अपनी लास्ट क्लास में पढ़ेंगे। Thank you, take care, bye bye.